Hello friends, welcome back our YouTube channel. आज हम nuclear power of corporation India limited की तरफ से जो वैकेंसी निकल के आ रही है उसके हम क्राइटेरिया एलिजिबिलिटी के बारे में आपको अवगत कराएंगे, जो कि इसमें जो बेहतरीन दिया हुआ है, जिसमें नो एग्जाम नहीं होगा और डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। ये केवल आईटीआई वालों के लिए वैकेंसी है और आपको बता दें ये अप्रेंटिस की वैकेंसी है। अगर आप इस जॉब को करने के इच्छुक हैं तो आप ये वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको अच्छे से पूरी जानकारी मिल जाए। अब हम इसके नोटिफिकेशन को आपको रीड करवाते हैं। यह हमारा नोटिफिकेशन जो nuclear power corporation of India limited की तरफ है, तरफ से है और इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट ये है और विज्ञापन संख्या काकरापार गुजरात स्थल से है। और अगर हम इसके लास्ट डेट फॉर्म अप्लाई के करने की लास्ट डेट की बात करें तो पंद्रह सात दो हज़ार बाईस का है। आप इस डेट से पहले ये ऑफलाइन फॉर्म इसका अप्लाई होगा, आप ऑफलाइन इसका भेज सकते हैं। अगर हम इसमें शैक्षणिक अर्हताएँ की बात करें, एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस की बात करें तो हम इलेक्ट्रीशियन की वैकेंसी देख सकते हैं, आपको कितना फोर्टी सेवन है, फिटर की भी उतनी है और इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक की भी एटीन है और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की भी एटीन है। और अगर आप बात करें COPA की बात करें तो COPA की टेन और Welder की टेन है और Turner की COPA Welder Turner तीनों की टेन टेन दस दस वैकेंसियाँ हैं और मशीनिस्ट की आठ वैकेंसी है। अगर टोटल पद की बात करें सभी मिला के तो कितना एक सौ सतहत्तर पोस्टें हैं। और हम इसमें एलिजिबिलिटी की बात करें तो एलिजिबिलिटी आपकी चौबीस से चौबीस से अधिक नहीं होनी चाहिए, चौदह वर्ष से कम से कम चौदह वर्ष और अधिक से अधिक चौबीस वर्ष। अगर आप एस सी एस टी या ओ बी सी से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच और तीन साल का, मतलब एस सी एस टी के लिए पाँच साल का और ओ बी सी के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा जो सरकार द्वारा लागू होता है। और आपका उम्मीदवारों का वजन, वजन एक ऊंचाई, वजन की बात करें तो वजन पच्चीस दशमलव चार किग्रा से कम नहीं होना चाहिए और ऊंचाई एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। और अगर सीने का फूलना की बात करें तो कितना तीन दशमलव आठ सेंटीमीटर से कम ना हो। और इसमें जो हम बता दें कि आपको जो मेरिट बनेगी वो केवल आईटीआई के आधार पर बनेगी, क्योंकि आईटीआई के मार्क्स जितने होंगे उसके हिसाब से आपकी मेरिट इसमें बनेगी। अगर हम इसमें इस स्टाइपेंड या वेतन की बात करें तो ये ट्रेडों के लिए जो fitter, turner, machinist, electrician, instrument mechanic, electronic mechanic, refrigeration, air conditioning mechanic के लिए अट्ठासी सौ पचपन रुपये मिलेगा, अर्थात आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये मिलेगा। और जो बच्चे Welder या COPA से हैं तो उनके लिए सतहत्तर सौ वेतन मिलेगा। कितना? सतहत्तर सौ मिलेगा। और अगर इसमें रिजर्वेशन की बात करें तो अनुसूचित जात जात और पिछड़ा वर्ग दिव्यांग लोगों के लिए आदेश का पालन किया जाएगा जो भारत सरकार द्वारा नियोजित किया जाता है। और अगर इसमें चयन प्रक्रिया की बात करें तो आपका प्राप्तांकों आपको दिया हुआ देखो कि आईटीआई के आधार पर इसमें आपको सिलेक्शन होगा। और सामान्य शर्तें की बात करें कि ये आपकी अप्रेंटिस एक वर्ष की होगी, ये आपकी जॉब एक वर्ष की होगी और आप किसी भी विभाग से अगर आप अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं या कर चुके हैं तो आप इसके लिए योग्य नहीं होंगे। और इसमें हम बात कर लें, देखो आप अच्छे से इसको अप्रेंटिस पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करके फिर इसको फॉर्म को आप, आप ऑफलाइन आवेदन करना है। अब इसमें आवेदन कैसे करें, how to apply आवेदन, उम्मीदवारों का अनुलग इतनी इतनी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें रजिस्टर आवेदन पत्र को, को अपलोड कर लें। वैसे हम आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आपको आवेदन पत्र डाउनलोड कर लेना है और उसको भर के अच्छे से ये पते पर आपको सेंड करना है। इनका ये पता अभी ऑफिशियल दिया हुआ है, इसमें सेंड करना है। और आपके, आपका आवेदन पत्र 15 जुलाई 2022 से पूर्व वहाँ पहुँचना चाहिए, मतलब पहुँचना चाहिए वहाँ, इससे पूर्व पहले ही पहुँच जाना चाहिए। और नीचे आपका ये एप्लीकेशन पत्र है, अगर आप इच्छुक हैं फॉर्म अप्लाई करने के तो आप यहाँ पासपोर्ट साइज फ़ोटो चिपका के चरित्र प्रमाण पत्र और पुलिस के अर्हताएँ जो होती हैं उनको लगा करके आप पते पर भेज सकते हैं। Thanks for watching.